मैं अपर्णा, G News India, हकीकत आप तक में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। तो आइए देखते हैं दिन भर के मुख्य समाचार।
महोबा में यकीन ही नहीं होता कि जनपद में जिम्मेदार अफसर इतने विवेकहीन भी हो सकते हैं कि किसी भी संदिग्ध मामले को बिना विवेक किए ही निलंबन जैसी कार्यवाही अमल में ला सकते हैं। इतना ही नहीं, किसी ने भी विद्यालय में शिक्षक शिक्षिका का नृत्य के वायरल हुए वीडियो की सच्चाई पर विचार करना उचित नहीं समझा, जो बेहद चिंतनीय व निंदनीय विषय है। ऐसा ही मामला प्रकाश में आया है महोबा जनपद के प्राथमिक विद्यालय काली पहाड़ी में, जहां साजिश के तहत किसी ने शिक्षक व शिक्षिकाओं द्वारा विद्यालय में 26 जनवरी को किए गए नृत्य प्रदर्शन की वीडियो को ताज़ा वीडियो बताकर वायरल कर दिया व शिक्षकों की छवि धूमिल करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। आखिर इस तरह से पुराने वीडियो का वायरल कर छवि धूमिल करने के पीछे क्या कारण हो सकता है? कौन है जिसने इस तरीके से शिक्षिकाओं व शिक्षकों के उजले भविष्य पर दाग लगाने का काम किया है? एक चिंतनीय विषय है जिस पर विचार करना जिम्मेदार अफसरों ने उचित नहीं समझा, जबकि वीडियो 26 जनवरी को शूट किया गया था। वह वीडियो में शिक्षिकाओं द्वारा किया गया नृत्य प्रदर्शन जहां एक और विलुप्त होती नृत्य कला को उजागर करने का काम कर रहा था, तो दूसरी तरफ संगीत नृत्य कला के जरिए मानसिक तनाव से मुक्ति का संदेश भी विद्वान शिक्षक शिक्षिकाओं द्वारा दिया गया। किंतु इन बिंदुओं पर विचार करना जिले के जिम्मेदार अफसरों ने उचित नहीं समझा, जो जिम्मेदार अफसरों की विवेकहीनता को प्रकाशित करता है। फिलहाल कुछ भी हो, साजिशकर्ताओं द्वारा जो ये साजिश रची गई बेहद निंदनीय है। उत्तर प्रदेश सरकार को इस विषय में उच्च स्तरीय जांच करवा के दोषियों के विरुद्ध कड़ी कार्यवाही अमल में लानी चाहिए। वह शिक्षक व शिक्षिकाओं के दोष मुक्त कर सम्मानित किया जाना चाहिए। इसी क्रम में आपको बता दें, आज की इस भीड़ भरी दुनिया में तनाव का समुंदर है। इस समुंदर में डूबकर आज तक न जाने कितने लोग मौत के मुंह में समा गए। इस समय संगीत, खेलकूद आदि कलाओं के जरिए जीवन को मानसिक तनाव से मुक्त बनाया जा सकता है और जब बच्चे तनाव मुक्त रहेंगे तो उनकी बुद्धि तीव्र गति से विकसित हो सकेगी। अब सोचने वाली बात तो यह है, क्या शिक्षक व शिक्षिकाओं की जो छवि धूमिल हुई है, क्या वो पुनः उज्जवल बन सकेगी?
इसी के साथ G News India हकीकत आप तक से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल के ऐप को अपने फोन के प्ले स्टोर से डाउनलोड करना ना भूलें। एक बार फिर दिन भर की खबरों के साथ आपसे मिलते हैं। नमस्कार।